So hello and welcome back to the channel again. आज हम लोग जो प्रीवियस वीडियो हम लोगों ने बनाया था वो था how to create a field और how to work in MS Excel. किस तरह हम MS ACCESS में किस तरह हम काम करते हैं और फील्ड किस तरह जनरेट करते हैं और डेटा किस तरह उसमें एंटर करते हैं। तो हम लोगों ने पिछले वीडियो में एक टेबल बनाया था ऑफिस डेटा के नाम से। आज हम लोग उसी वीडियो को कंटिन्यू करेंगे और हम देखेंगे और सीखेंगे कि किस तरह उसी डेटा का हम, यानी उसी डा-, डाटा का हम किस तरह FORM जनरेट करते हैं, FORM में एडिटिंग किस तरह करते हैं, ये सब चीज़ें आज हम लोग देखेंगे। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। तो ये था हम लोग का प्रीवियस, अ, वीडियो में जो हमने बनाया था, जो फाइल नेम था हमारा IT bull, जो डेटाबेस हमने CREATE किया था, और उसमें हमने एक टेबल बनाया था ऑफिस डेटा के नाम से। तो ये रहा हमारा टेबल, कुछ इस तरह हमने बनाया था। अब हम लोग इसमें देखेंगे किस तरह हम इसी टेबल का इस्तेमाल करते हुए हम एक FORM जनरेट करते हैं। FORM जनरेट करना बहुत आसान है, और FORM जनरेट हम लोग करते क्यों हैं पहले ये जान लेते हैं। छोटा सा टॉपिक है ये। FORM जनरेट हम लोग इसलिए करते हैं ताकि जो भी डेटा हम इस डेटा शीट में एंटर करते हैं एक सुंदर तरीके से हमको एक FORM के रूप में हमें मिले। चलिए हम देखते हैं किस तरह वो जनरेट करते हैं। तो उसको जनरेट करने के लिए हमें यहाँ पे दिख रहा होगा आपको CREATE का ऑप्शन। हम इस CREATE के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे हम इस CREATE के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे हमारे पास ऊपर कई सारे डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाएंगे। पहला लिखा है form, split form, multiple items, pivot chart, blank form, more forms and form designs. तो यहाँ पे हम ये सब ऑप्शंस पे आएंगे धीरे धीरे। पहले हम लोग सीखते हैं कि FORM किस तरह जनरेट करते हैं, जो पहले से ही जिसका डेटा टेबल तैयार कर रखे हैं हम लोगों ने। तो उससे सो हमने हमें क्लिक करना है इस FORM के ऑप्शन पे। तो जैसे हम इस FORM के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, देखिए हमारे पास ऑटोमेटिकली FORM जनरेट होके आ गया। तो इससे ये जो FORM जनरेट होके आया है, तो ये जो इस FORM को हम इसमें एडिट भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल देखिए, जो आईडी के आगे वन नंबर लिखा है काफ़ी लंबा हो गया लाइन, तो इसको आप अपने हिसाब से यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। यानी कोई भी एडजस्टमेंट करना हो तो आप यहाँ पे ईजिली FORM में कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको अगर और एडजस्टमेंट करना है यहाँ पे, यानी कुछ और ज़्यादा एडजस्टमेंट करना है यहाँ पे FORM में, तो आप यहाँ पे व्यू के ऑप्शन पे जाएंगे। एट प्रेजेंट हम लोग हैं लेआउट के ऑप्शन पे, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे डिज़ाइन व्यू के ऑप्शन पे। जैसे हम डिज़ाइन व्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ हमारे पास different types of multiple options और मिल जाएंगे। अब डिज़ाइन व्यू और लेआउट व्यू में डिफरेंस क्या था? अब डिज़ाइन व्यू में क्या है कि आप एक साथ सबको सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप इन सबको अलाइनमेंट असाइन कर सकते हैं, यानी लेफ्ट अलाइनमेंट, सेंटर अलाइनमेंट और लेफ्ट राइट अलाइनमेंट। यहाँ पे हम देखें सेंटर अलाइन पे क्लिक कर रहे हैं तो, या फिर इन केस बोल्ड करना है, देखिए सब बोल्ड हो चुका। इन केस आपको कलर चेंज करना है, यहाँ से आप क्लिक करके यहाँ पे जो भी कलर आपको चाहिए यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे कलर चेंज हो रहा है, पहले ब्लैक था, अब यहाँ पे कलर्स चेंज हो रहे हैं। या रेड करना है, देखिए रेड, ठीक है, धीरे धीरे ये सब देखिए कलर पूरा का पूरा रेड चेंज हो गया। तो यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑप्शंस यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं।
तो आप यहाँ पे इस टाइप की एडिटिंग यहाँ पे ईजिली कर सकते हैं। अब आपको इसी डिज़ाइन व्यू के ऑप्शन पे यहाँ पे आपको ऊपर रिबन पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे different types of options present है यहाँ पे, जैसे टेक्स्ट बॉक्स, लेबल, बटन और डिफरेंट टाइप्स और, और ऑप्शंस यहाँ पे छोटे छोटे अवेलेबल दिख रहे होंगे। तो इसमें सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे अच्छा एक MS ACCESS में एक ऐसा ऑप्शन दिया गया है डिज़ाइन में कि वो है ऑप्शन आपका बटन का। यानी ये जो बटन का ऑप्शन है, आप यहाँ पे नीचे आप यहाँ पे कुछ अपने इंपॉर्टेंट बटन्स जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और वो बटन किस तरह हो सकता है कि आप जैसे कि आपको नेक्स्ट FORM पे जाना है तो नेक्स्ट का ऑप्शन, प्रीवियस का ऑप्शन या लास्ट का ऑप्शन, फिर अगर न्यू FORM जनरेट करना है तो उसका ऑप्शन। तो इस टाइप के बटन्स आप यहाँ पे नीचे CREATE कर सकते हैं ताकि आपको बार-बार वापस से स्टार्टिंग में जाके देखने की ज़रूरत नहीं है, यानी अब बार-बार व्यू चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक बटन पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो नेक्स्ट FORM पे चले जाएगा। अगर आपको न्यू बटन के पे नया FORM आपको अगर कोई एंटर करना है या फीड करना है डेटा उसमें, तो आप न्यू, न्यू बटन पे क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिकली नया FORM जनरेट होगा, आप उस पर ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। वो कैसे करते हैं चलिए वो देखते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम वापस से यहाँ पे जाएंगे, ये ऑप्शन दिख रहा है आपको व्यू का, यहाँ व्यू के ऑप्शन पे जाके वापस से FORM व्यू पे चले गए, यानी कि हमारा FORM का लेआउट इस तरह जो भी दिख रहा था, जो हमने एडिटिंग किया था वो इस तरह था। अब हमें क्या करना है, वापस से हमें CREATE के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे हम CREATE के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन था छोटा सा ब्लैंक FORM का, FORM के ऑप्शन पे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ब्लैंक FORM, तो हम इस ब्लैंक FORM के ऊपर क्लिक करेंगे। अब देखिए एट प्रेजेंट जो हमारे सामने जो FORM ओपन हो गया वो टोटली ब्लैंक है, यानी इसमें कुछ भी एडेड नहीं है। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा राइट हैंड साइड पे यहाँ पे ऑफिस डेटा दिख रहा होगा। दैट मीन्स जो हमने एक ऑफिस डेटा जो पहले इससे पहले टेबल CREATE किया था उसका पूरा फील्ड नेम यहाँ पे दिख रहा है आपको। तो इस, इसमें से जो भी आपको चाहिए आप यहाँ पे FORM पे ऐड कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो देखते हैं। आपको आईडी चाहिए, आप इस पर डबल क्लिक कर दीजिए, आईडी वहाँ पे आ गया। ठीक है, इसके बाद आपको नेम चाहिए, आपने नेम पे डबल क्लिक कर दिया, नेम वहाँ पे आ गया। लास्ट नेम पे डबल क्लिक कर दिया, वो आ गया। इसी तरह आपको हर एक पे डबल क्लिक करते जाना है तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे आते जाएंगे। ये देखिए यहाँ पे सब आ गए, यहाँ पे सब आ गए। इसी तरह अब आपको करना क्या है, आप यहाँ पे फ़ोटो पे भी डबल क्लिक कर सकते हैं, यहाँ पे फ़ोटो भी, फ़ोटो का भी ऑप्शन आ गया। आप यहाँ पे इजीली इन सबको एडिट कर सकते हैं। आपको अगर कोई, कोई भी चीज़ यहाँ से रिप्लेस करना है तो आप रिप्लेस कर सकते हैं। अब चलिए अब हम देखते हैं कि किस तरह इसको हम एडिटिंग और अच्छे से किस तरह कर पाते हैं। तो उसके लिए फिर से हमको व्यू चेंज करना होगा। फिर हम व्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जो लेआउट व्यू पे हम लोग काम कर रहे थे अभी, हम आ जाएंगे डिज़ाइन व्यू पे। ये देखिए जैसे हमने डिज़ाइन व्यू पे आ गया यहाँ पे, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये सब जो चीज़ें थी इसको आप साइज़ का छोटा बड़ा आप यहाँ से कर पाएंगे। और, और भी कुछ चीज़ें आपको करनी है चेंजेस, यानी आपने सपोज इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है, अब इसके बाद इफ़ इन केस यहाँ से आपको पूरा सेलेक्ट कर लेते हैं हम लोग एक साथ। अगर आपको इनका साइज़ इंक्रीज़ करना है तो आप 11 एट प्रेजेंट जो 11 पे उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं, आप 14 पे कर सकते हैं। देखिए थोड़ा सा साइज़ बड़ा हो गया। और फॉन्ट टाइप चेंज करना है तो आप यहाँ से फॉन्ट टाइप चेंज कर सकते हैं। फॉन्ट टाइप भी चेंज हो गया। इफ़ इन अब उसके बाद आपको ग्रिड लाइंस अगर इंक्रीज़ करना है तो आप यहाँ से इसका ग्रिड लाइंस भी इंक्रीज़ कर या डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो इस टाइप के चेंजेस आप इसमें ईजिली कर सकते हैं। ये देखिए, तो इस टाइप के चेंजेस आप ईजिली इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें आपको बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन करना है, आप वो भी कर सकते हैं ईजिली। तो इस तरह आप यहाँ पे एडिटिंग इस पर कर सकते हैं। अब हम लोग अभी जस्ट अभी थोड़ी देर पहले बात किया गया था बटन्स किस तरह अप्लाई किया जाता है। अब यहाँ पे हम लोग बटन्स अप्लाई करना सीखेंगे। तो वापस से फिर हम डिज़ाइन टाइप पे ही हैं पहले से ही। तो यहाँ पे बटन का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो इस बटन के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे बटन के ऑप्शन पे, यहाँ पे इस तरह सिंबल आएगा और हमें जहाँ चाहिए बटन हम यहाँ पे इस तरह यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, बस हमें इसको एक्सटेंड करना है कि जितना बड़ा हमें बटन का साइज़ चाहिए। तो जैसे हम क्लिक ड्रैग एंड पुल करके छोड़ेंगे तो इस तरह के हमारे सामने कमांड बटन विजार्ड ओपन हो जाएगा। अब इसमें हमें कई, कई सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिख रहे हैं, रिकॉर्ड नेविगेशन, रिकॉर्ड ऑपरेशन और भी कई सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं। तो यहाँ पे अभी हमें सर्च क्या करना है, पहला ही रहेंगे रिकॉर्ड नेविगेशन में। तो यहाँ पे फाइंड रिकॉर्ड है, go to first record, go to last record, go to next record. ठीक है, तो हम यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, गो टू फर्स्ट रिकॉर्ड हम ले लेते हैं यहाँ पे फर्स्ट, इसको हम नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं, टेक्स्ट या पिक्चर। आपको अगर पिक्चर पे सेलेक्ट करना है, देखिए यहाँ पे आपको एक प्रीव्यू दिखेगा। ठीक है, आ, किस तरह आपको ये प्रीव्यू दिखेगा गो टू फर्स्ट रिकॉर्ड में। तो नॉर्मली हम लोग लेते हैं टेक्स्ट, टेक्स्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे लिख के आएगा फर्स्ट रिकॉर्ड, यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं, कमांड टेन सही है और फिनिश। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फर्स्ट रिकॉर्ड का ऑप्शन यहाँ पे आ गया। तो उसके हिसाब से तो आप इस ग्रिड लाइन का यूज़ करके आप इस बटन को अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये तो हो गया फर्स्ट रिकॉर्ड का। ठीक है, इफ़ इन केस चलिए हम लोग चलते हैं फिर सेकेंड बटन किस तरह ऐड किया जाता है। वापस से हम बटन के ऑप्शन पे गए। ठीक है, बटन के ऑप्शन पे जाने के बाद हम वापस से ये बटन यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे। ड्रॉ करने के बाद वापस से हमने लिखा था फर्स्ट रिकॉर्ड, अब हमने आ गया नेक्स्ट रिकॉर्ड पे जाते हैं। नेक्स्ट रिकॉर्ड पे क्लिक किया हम लोगों ने, नेक्स्ट पे क्लिक किया, वापस से हमने टेक्स्ट ले लिया। ठीक, और हमने या फिर अगर आपको पिक्चर लेना है आप यहाँ पे पिक्चर ले सकते हैं नेक्स्ट रिकॉर्ड पे, और नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया, कमांड वही रहेगा। ये देखिए ये आपका सुंदर सा एक बटन यहाँ पे बन के आ गया। तो ये रहा फर्स्ट रिकॉर्ड का ऑप्शन, ये रहा नेक्स्ट रिकॉर्ड का ऑप्शन। इसी तरह दूसरा बटन भी ले सकते हैं हम लोग। यहाँ पे ड्रॉ कर दिया हमने दूसरा एक और बटन, और फिर गो टू लास्ट या फिर लास्ट रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट, यहाँ पे भी पिक्चर ले लेते हैं हम लोग, फिर नेक्स्ट, फिनिश। ये देखिए यहाँ पे भी हम लोग एक इमेज ले सकते थे, लेकिन हमने दोनों ऑप्शन आपको बता दिया कि फर्स्ट रिकॉर्ड पे अगर आप वर्ड में लेते हैं, रिटर्न वर्ड्स में तो इस तरह, पिक्चर्स में लेते हैं तो इस तरह आपको दिखेगा। ठीक है, अब हमारे पास एक और बहुत इंपॉर्टेंट बटन हमको ऐड करना है, जैसे कि add new record. Suppose at present हमने छः सात नाम एंटर किया है, अगर और भी बच्चे इंक्रीज़ होते हैं या फिर और भी एम्प्लॉयज़ इंक्रीज़ होते हैं आपके कंपनी या फिर आपके स्कूल में, तो आपको नया रिकॉर्ड तो मेंटेन करना है ना, तो उसके लिए आपको नया FORM आपको जनरेट करना पड़ेगा। तो बार बार टेबल और लेआउट चेंज करने से अच्छा आप FORM यहाँ पे ही FORM पे एक नया बटन ऐड कर दीजिए। वापस से बटन के ऑप्शन पे गए थे, बटन लिया हमने यहाँ पे, ड्रैग एंड पुल। अब यहाँ पे जाएंगे, ये दिखा है यहाँ पे रिकॉर्ड ऑपरेशन। रिकॉर्ड ऑपरेशन पे क्लिक करते ही सबसे पहला ऑप्शन आएगा ऐड न्यू रिकॉर्ड। तो हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यानी ऐड न्यू रिकॉर्ड पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पे, ये देखिए यहाँ पे हम इसको यहाँ टेक्स्ट ले लेते हैं ताकि वो जल्दी समझ में आएगा कि ऐड रिकॉर्ड। फिर नेक्स्ट पे, फिर फिनिश। ये रहा हमारा ऑप्शन। अब आपको दिख रहा होगा कि किस तरह यहाँ पे रिकॉर्ड आ गया होगा, first record, next record, last record और ऐड रिकॉर्ड। अब चलिए इसको हम व्यू चेंज करते हैं, वापस से वापस से व्यू में जाएंगे और FORM व्यू पे जाते हैं। ये देखिए अब FORM व्यू में आपको इस तरह ये दिखेगा। आईडी फर्स्ट, आईडी आईडी आ गया फर्स्ट में, नाम आ गया, last name, address, city, contact number, email ID. अब हम नेक्स्ट FORM पे जाएंगे, ये देखिए सेकंड पे फोटो के साथ सब कुछ आ रहा है। नेक्स्ट FORM पे देखिए इसी तरह ये हर एक चीज़ चेंज होते जाएगा। I hope ये क्लियर हो गया आपको। अब देखिए फर्स्ट रिकॉर्ड पे जाना है तो हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे, डायरेक्टली आप फर्स्ट रिकॉर्ड पे चले गए। आपको लास्ट रिकॉर्ड पे जाना है तो ये लास्ट रिकॉर्ड वाला एरो पे क्लिक कर देंगे, देखिए आप लास्ट रिकॉर्ड पे आ गए। ठीक है, इफ़ इन केस अगर आपको कुछ नया ऐड करना है FORM में तो यहाँ ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे हम लोग। ये देखिए न्यू आ गया। अब यहाँ पे हम कुछ भी एंटर कर सकते हैं, नाम, लास्ट नेम, एड्रेस, सिटी में वही ड्रॉप डाउन का ऑप्शन से हम यूज़ करके यहाँ पे जो भी आपको चाहिए, गोरखपुर, बस्ती, दिल्ली, केरला, जे एन के, हम केरला ले ले रहे हैं। कॉन्टैक्ट नंबर हम डाल देंगे, उसके बाद ईमेल आईडी हम डाल देंगे। फ़ोटो पे अगर आपको अटैच करना है, कोई फ़ोटो यहाँ पे अटैच करना है, ये जो फ़ोटो का ऑप्शन दिख रहा है आपको यहाँ पे, इसके ऊपर ले जाके हम डबल क्लिक करेंगे। जैसे हम डबल क्लिक करेंगे एक अटैचमेंट का विजार्ड ओपन हो जाएगा, वहाँ पे हम ऐड पे क्लिक करेंगे। ऐड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से डॉक्यूमेंट्स या पिक्चर्स, सॉरी डॉक्यूमेंट्स में ही स्कैन डॉक्यूमेंट्स, और यहाँ पे कोई इमेज हमने सेलेक्ट कर लिया और ओके कर दिया। ठीक है, तो वो इमेज यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो इस तरह हम लोग FORM पे काम करेंगे कि किस तरह हम लोग नया FORM CREATE कर सकते हैं, या फिर अगर हमने जो भी एक इससे पहले जो ऑफिस डेटा के नाम से जो टेबल जनरेट किया था या फील्ड उसमें जो भी डेटा एंटर किया था उसका हम किस तरह FORM जनरेट करेंगे, किस तरह हम लोग बटन अप्लाई करेंगे। ठीक है, और, और भी एडिटिंग जो अभी सिखाया गया है कि ग्रिड लाइंस का यूज़ करके हम लोग किस तरह साइज़ इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं, और फिर आपका बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन और बाकी जो भी हम एम एस वर्ड में एडिटिंग करते थे, कलर चेंजिंग करना, ये सब, उस तरह हम किस तरह साइज़ इंक्रीज़ करना, डिक्रीज़ करना, वो सब चीज़ हम यहाँ पे ईजिली कर सकते हैं। सो इन दिस वे So in this way we are going to use और generate a new form और एडिट द प्रीवियस FORM. So इसी तरह हम लोग FORM पे काम करते हैं। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो so thank you so much for watching this video. अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो देखें हैं तो बिना LIKE और SUBSCRIBE किए मत जाइएगा। Thank you so much for watching the video. और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे किस तरह इसी FORM का हम रिपोर्ट किस तरह जनरेट करते हैं, क्योंकि एक्स, MS ACCESS में एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम रिपोर्ट किस तरह जनरेट करते हैं। Keep practicing. Thank you so much for watching the video.